मित्रों, आज का दिन बहुत ही दुखी होने का दिन है उन लोगों के लिए जो शेयर बाज़ार में स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि शेयर बाज़ार गिर चुका है, एफपीआई वाले पैसा लेकर भाग चुके हैं, इंट्राडे ट्रेडिंग करने वालों की बगी के सामने घोड़े लग चुके हैं। ऑन दी अदर हैंड जो लोग UPSC की तैयारी करते हैं उनके लिए आज का दिन बहुत ही खुशी का दिन है, क्योंकि इंडियन एक्सप्रेस में एग्ज़ाम के लिए मुश्किल से पाँच मुद्दे भी काम के नहीं, और पाँच मुद्दे तो मैंने इसलिए निकाले ताकि ये वीडियो बना सकूँ, वरना उतना भी ठीक ही है। खैर, जो लोग इस चैनल और ये वीडियो सीरीज़ में नए हैं उनकी जानकारी के लिए ये जितने भी Current Affairs में कंपाइल करता हूँ उसकी एक Excel फाइल बनाकर मैं Mrunal dot O R G slash current ये पेज पे अपलोड करता हूँ। आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। और उसकी खास बात ये होती है कि जो टॉप हेडर होता है, डेट, सब्जेक्ट वगैरह, उस पर आप डाउन एरो पे क्लिक करो तो आप सब्जेक्ट वाइज उसको सॉर्ट कर सकते हैं, Economy, एनवायरनमेंट, ज्योग्राफी, एग्रीकल्चर वगैरह। तो सिर्फ उतने ही समाचार आपको जानने हैं, आप देख सकते हैं। कुछ लोग कमेंट में ये कहते हैं कि ये फाइल डाउनलोड नहीं हो रही, उसका सोल्यूशन ये है, आप क्रोम ब्राउज़र का डेस्कटॉप वर्जन यूज़ करें, मतलब लैपटॉप पीसी वाला, और उसमें कोई एड ऑन है, एडवर्टाइजमेंट ब्लॉकर या ऐसा कुछ, तो वो सब डिसेबल करिए। फिर कुछ लोग ये भी पूछते हैं कि क्या हम लोग टोटली इस पर रिलाई कर सकते हैं ये Excel फाइल पे, और कुछ ना पड़े तो चलेगा कि नहीं। भाई, आपने न्यूज़पेपर भी खुद से कम से कम थोड़े बहुत न्यूज़पेपर कॉलम पढ़ने चाहिए ताकि इंग्लिश इंप्रूव हो, ग्रामर इंप्रूव हो, आर्टिकुलेशन स्किल इंप्रूव हो। कुछ लोग ये भी प्रश्न पूछते हैं कि ये वाला देख रहे हैं तो दूसरे ई लर्निंग वेबसाइट वाले जो अपने मंथली Current Affairs पीडीएफ फाइल निकालते हैं वो देखने चाहिए कि नहीं। उसमें मेरा ये जवाब है, हर मंदिर पे माथा टेकना चाहिए लेकिन किसी का अंधा भक्त नहीं बनना चाहिए। ये मैं बनाता हूँ Excel फाइल बराबर है, लेकिन इसकी एक मर्यादा क्या है, लिमिटेशन, इसमें द हिंदू का माल नहीं होता। तो कुछ बार ये हो सकता है वहाँ कोई काम की चीज़ आई हो जो यहाँ पर ना हो, लेकिन आप ये सब दूसरे भी बहुत सारे नहीं, पच्चीस ई लर्निंग वेबसाइट है तो कोई पच्चीस डे मंथली Current Affairs की पीडीएफ आपने नहीं देखनी। एक दो जो सब फॉलो करते हैं उसको आप भी फॉलो करिए और देखिए कि क्या चल रहा है। तीसरा प्रश्न, कुछ लोग पूछते हैं कि हम इंडियन एक्सप्रेस पढ़े या द हिंदू। उसका आंसर ये है, अगर आप नॉन साउथ इंडियन स्टेट में रहते हैं तो इंडियन एक्सप्रेस देखना चाहिए, उसमें कोई डेंजर नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस देखने के फ़ायदे क्या है, जैसे मतलब non south Indian states Rajasthan, Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh, Odisha, Uttar Pradesh वगैरह सब में कि थोड़ी बहुत स्टेट स्पेसिफिक समाचार मिलती है जो हमको UPSC इंटरव्यू में भी काम आए और अपने लोकल स्टेट सर्विस एग्जाम में भी। ऐसे डर में मत जियो कि द हिंदू नहीं पढ़ेंगे तो अपना कोई इंपॉर्टेंट वाला माल छूट जाएगा, वो नहीं छूटेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया अलग अलग दूसरे ई लर्निंग वेबसाइट वाले वो जो मंथली Current Affairs पीडीएफ डालते हैं तो उसमें वो कवर होता ही है, तो अपना छूट नहीं रहा है, वो वहाँ से देख लेना है, बात खत्म। खैर, ये जो अपनी Current Affairs की Excel फाइल है Mrunal, उसमें से हर सोमवार रात आठ बजे बीस प्रश्नों की एमसीक्यू टेस्ट होती है Unacademy द्वारा।
तो एक तो आपका प्रैक्टिस और रिवीजन हो जाए और उसमें जो अच्छे रैंक लेके आए उसको सब अलग अलग इनाम भी मिलते हैं, जैसे पेड सब्सक्रिप्शन वगैरह। So if you are interested, उसकी रजिस्ट्रेशन लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है। फ्री अनलॉक कोड यूज़ करें Mrunal.org। एक और भी कार्यक्रम है UPSC इंटरव्यूज़। जिन लोगों ने UPSC Mains 2020 क्लियर किया है और अब वो UPSC इंटरव्यू की तैयारी कर रहे हैं, तो free mock interview guidance programme offline भी है दिल्ली में और ऑनलाइन भी होने वाला है। मतलब ये जूम कॉल वगैरह द्वारा आपका मॉक इंटरव्यू हो जाए, क्योंकि आप जानते हैं कोरोना के चलते everyone is not comfortable going to Delhi for mock interviews. तो इसमें अलग-अलग सब एक्सपर्ट पैनलिस्ट की द्वारा Unacademy द्वारा ये द लास्ट माइल करके Free Mock Interview प्रोग्राम सब 15 अप्रैल 2021 से शुरू होने वाले हैं, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। इसके अलावा 13 तारीख मतलब मंगलवार कल रात 9 बजे मेरी एक फ्री लाइव क्लास होगी सबके लिए। आपका इंटरव्यू कॉल आया है नहीं आया है, आगे भी आपने UPSC की तैयारी शुरू की है, everyone is invited. The topic is Mrunal's catalogue of mistakes to avoid UPSC, to avoid in UPSC interviews. पिछले कई सालों से ये मैं मॉक इंटरव्यू में देखता हूँ और लोग क्या-क्या गलती करते हैं, तो वो बचने के लिए क्या करना चाहिए उसकी जानकारी। तो भले आप अगले साल या 2 साल बाद भी देने वाले इंटरव्यू, तो वो बेसिक थियरी तो सेम ही रहेगी, तो पार्टिसिपेट करें। खैर अभी मेन मुद्दे पे आते हैं। ट्वेल्थ अप्रैल सोमवार के इंडियन एक्सप्रेस में मुझे काम की चीज़ें क्या लगी, बहुत कम लगी, इसलिए तो इतना सारा शुरुआत में एडवर्टाइजमेंट का फुटेज डाल दिया। पेज 1 पे कुछ काम का नहीं, वही सब कोरोना और वेस्ट बंगाल इलेक्शन की तू तू मैं मैं जारी है। पेज 2 अनुसंधान काम का नहीं। पेज 3 और 4 में स्टेट स्पेसिफिक समाचार में वही सब कोरोना की ball by ball commentary. Page 5 में टीका उत्सव या वैक्सीन महोत्सव, तो वो तो हमने कुछ दिन पहले ही पढ़ लिया था कि ज्योतिबा फुले की बर्थ एनिवर्सरी यानी 11 अप्रैल से लेकर डॉक्टर आम्बेडकर की बर्थ एनिवर्सरी यानी 14 अप्रैल तक ये कार्यक्रम होगा, तो वो हम पढ़ चुके हैं, इसलिए मैंने वापस से आज एक्सेल में एंट्री नहीं की इसकी। दूसरे समाचार है कि हरिद्वार में जो कुंभ मेला हो रहा है वहाँ पर Uttarakhand Police सीसीटीवी कैमरा में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करके देखती है कि किसने मास्क नहीं पहना है वगैरह। तो वो तो ऐसे भी कॉमन सेंस से बिठा सकते हैं कि हाँ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ये भी प्रयोग हो सकता है, क्योंकि उसमें फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी होती है, तो अगर किसी का फेस मैच नहीं हो रहा और उसमें इतना पार्ट ब्लैक या वाइट या कुछ है तो स्वाभाविक है वो डिटेक्ट करके बता देगा। हालांकि जितनी भीड़ है तो अब कितने लोगों को आप दंडित करेंगे और सामने, सो रियल इम्प्लीमेंटेशन चैलेंज वहाँ पर होगी कि आइडेंटिफाई तो किया लेकिन पेनल्टी कितनी लगाओगे और कैसे। आगे बढ़ते हैं पेज 6, कॉलम में कुछ काम का नहीं। एक तो वेस्ट बंगाल की चुनाव की कॉलम, फिर अमेरिका का सेवन फ्लीट का जहाज़ भारत में आ गया, वो तो हम देख चुके हैं, इसमें सिर्फ चिंता जताई है, नया कुछ जानने को है नहीं। तीसरी बड़ी कॉलम की यूरोप और एशिया के बीच कोरोना में कैसे सब अलायंसेस हो सकते हैं, वो भी दिल बाग बाग हो जाए ऐसी कोई नई चीज़ है नहीं, कोवैक्स प्लेटफॉर्म वगैरह, लेकिन ये तो खुद तो कुछ उसमें कंट्रीब्यूट करते नहीं वगैरह प्रॉब्लम हम वैक्सीन इंपीरियलिज्म में पहले पढ़ चुके हैं। पर्सन इन न्यूज़ में Maharashtra के trade union leader Datta Iswalkar का देहांत हुआ नॉन IES एग्जाम में, याद रखिए। पेज सेवन, प्रोफेसर अशोक गुलाटी की कॉलम। अब वैसे तो वो एग्रीकल्चर में अच्छी अच्छी कॉलम पहले लिख चुके हैं और हम पढ़ भी चुके हैं, लेकिन आज कुछ मज़ा है ऐसा नहीं। वही कि कोरोना के फर्स्ट वेव से और पहले लॉकडाउन से हम क्या सीखे हैं और उसको दूसरी जगह पर कैसे इम्प्लीमेंट करें, और वही सब की माइग्रेंट वर्कर्स का ख्याल रखा जाए और रेशन कार्ड, बट वो तो जेनेरिक मुद्दे हम पहले भी पढ़ चुके हैं। और वैसे भी अपनी win twenty one free economy lecture series में हम लोग जब पिलर सिक्स तक पहुँचेंगे, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट, गरीब कल्याण वगैरह, तो उसमें वो देख लेंगे जानने लायक मुद्दे। आगे बढ़ते हैं, दूसरी बड़ी कॉलम है अरुण प्रकाश वापस से वो अमरीकी जहाज भारत के ई जेड में घुसा है। अब इसमें जो जितनी लंबी चौड़ी एनालिसिस उन्होंने दी है, सिवाय कि आपका ये law as an optional subject, political science as an optional subject है, तो उसके अलावा इतना सब दिमाग खर्च करने का फ़ायदा कम है। आगे बढ़ो। तीसरी बड़ी कॉलम है, याद करो वो ए आई सी टी ई ने इंजीनियरिंग कॉलेज एडमिशन नॉर्म्स में कुछ सुधार किए थे कि आपने स्कूल में मैथ्स फिजिक्स ना भी पढ़ा हो तो भी एडमिशन मिल सकता है। तो अब तक उसके काउंटर आर्ग्यूमेंट चल रहे थे आज फेवर में कि हाँ इससे ये फ़ायदे होंगे वगैरह, लेकिन मेन चीज़ें जाने लायक हम पहले ही पढ़ चुके हैं, नया आज कुछ नहीं। पेज एट, राशि भविष्य काम का नहीं, सिवाय के आप भी शेयर बाजार में स्पेकुलेटिव ट्रेडिंग करते हो। पेज नाइन, मित्रों एक संस्था है सरकारी, Indian council for cultural relation, जो भारत के पहले एजुकेशन मिनिस्टर मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने बनाई थी, और ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स विदेश मामलों के मंत्रालय के नीचे काम करती। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि इन्होंने एक ऐप डेवलप किया, Little Guru. ऑब्जेक्टिव क्या है? संस्कृत सीखना है आपको तो इससे आप सीख सकते हैं। अभी ये कितने ऐप डाउनलोड होंगे वो भी सोचने का विषय, सरकार कोशिश तो कर रही है लेकिन रिस्पॉन्स कम ही है, तो रिस्पॉन्स बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? उन्होंने भी पबजी कॉम्बैट टाइप का कुछ कंपटीशन अनाउंस करना चाहिए। पेज एट पर बाकी सब पॉलिटिक्स की तू तू मैं मैं समाचार। पेज टेन एक्सप्लेन सीरीज़, एक तो बड़ी एक्सप्लेन सीरीज़ है कोरोना वैक्सीन के दो शॉट के बीच कितना अंतर होना चाहिए वो हम पहले देख चुके हैं। दूसरी बड़ी एक्सप्लेन सीरीज़ है Remdesivir इंजेक्शन के बारे में, जाने लायक बस इतना है कि 2014 में इसको बनाया गया, एंटीवायरल इंजेक्शन है, Ebola, सार्स, मर्स में तो इस्तेमाल होता ही था, कोरोना में भी इस्तेमाल होता है। और कंट्रोवर्सी या नेगेटिव न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि अलग-अलग राज्यों में शॉर्टेज चल रही है, जिसकी एक केस स्टडी हम लोग कल भी देख चुके हैं। पेज टेन पर तीसरी बड़ी एक्सप्लेन सीरीज है फेसबुक का डेटा हुआ लीक। तो भाई बड़ी-बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियों में ऐसे छोटे-छोटे हादसे होते रहते हैं। आगे बढ़ो, हवा में वैसे ही लिख सकते हैं कि डेटा लीक होते रहता है। पेज इलेवन ऑस्ट्रेलिया के हाई कमिश्नर का बड़ा सा इंटरव्यू, टाइम हो तो पढ़ सकते हैं, अदरवाइज आगे बढ़ो। पेज ट्वेल्व इंटरनेशनल न्यूज़ में नतांज, ईरान, ईरान की ये nuclear atomic testing facility site है, अचानक से वहाँ बिजली चली गई और उनके लोकल मीडिया का ये कहना है कि इसराइल या अमेरिका द्वारा साइबर अटैक में ऐसा हुआ है। तो जब हम बात करते हैं mains paper three cyber warfare, याद करो एक बार पहले भी कंट्रोवर्सी हुई थी कि ईरान के कोई बड़े न्यूक्लियर साइंटिस्ट को गोली मार दी गई और वो स्मार्ट वेपन था, मतलब बंदूकबाज उधर था ही नहीं, कुछ camera control artificial intelligence satellite से कमांड दे के राइफल से गोली चलाई गई और उसे मारा गया। और उसी तरह आज ये साइबर वॉरफेयर से इनकी बिजली चली गई। So now we are becoming more vulnerable to such cyber attacks वगैरह जब आप सिक्योरिटी के बारे में लिखते हो। मित्रों, म्यांमार, नेपाल वगैरह में तो धमाल होते ही रहते हैं। जॉर्डन में भी धमाल जारी है कि उनका जो किंग अब्दुल्ला और सामने प्रिंस हमजा बिन अल हुसैन जो उनका भाई है, आपस में कुछ सत्ता पाने के लिए गतिरोध चल रहा है, ये सब हमारे लिए काम का नहीं, आगे बढ़ो। उसी तरह यूरोपियन यूनियन ने खुद को एलजीबीटी फ्रीडम जोन डिक्लेयर किया और फिर पोलैंड वगैरह देश जहाँ पर उनके कुछ म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की यहाँ एलजीबीटी नहीं है या फिर इनका हम विरोध करते हैं, तो यूरोपियन यूनियन उनको फंडिंग में पैसा कम दे रहा है वगैरह की पूरी लंबी चौड़ी सीरीज़ हमारे लिए काम की नहीं, आगे बढ़ो। मेंस पेपर टू में एक मुद्दा है कंपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशन। तो freedom of speech, thought, expression Bharat में तो है, चाइना में केस क्या है? चाइना में उन्होंने एक स्पेशल हॉटलाइन बनाई है जहाँ पर आप कंप्लेन भेज सकते हैं। कंप्लेन कब भेजनी है? हिस्ट्री निहिलिस्ट के खिलाफ कंप्लेन भेजनी है। ये निहिलिज्म मतलब ऐसी सब फिलोसॉफी की ये सब कुछ कुछ मायने नहीं रखता, मतलब कुछ नॉलेज, मीनिंग ऑफ लाइफ वगैरह, या फिर दूसरे की जो मतलब जो स्थापित सिद्धांत है उसको मानने से मना कर दे। और चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से कि चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ने जो भी उनके इतिहास में लिखा हो कि माओ महान नेता थे और उन्होंने अपने एक मुक्के से पंच मारा और साइबेरियन टाइगर आया था, उसका भी दांत टूट गया और वो मर गया, कुछ भी लिखा हो, अगर आप उसका विरोध करेंगे तो आपको बोला जाएगा you are a history nihilist, क्योंकि आप चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के हिस्ट्री को मानते नहीं है और आपको फिर सज़ा हो सकती है। तो अपनी आज़ादी को 75 years and why we should be proud of our constitution and everything, तो ये भी सोचने का मुद्दा कि यहाँ पर भी कई सारे लोग हिस्ट्री को डिस्टॉर्ट करके अपने वर्जन चलाते रहते हैं। और ये बात सही है कि उसके सामने धरने प्रदर्शन होते रहते हैं, लेकिन सिर्फ कि आप हिस्ट्री का ये वर्जन मानने से इनकार करें और जेल में फिट कर देंगे, that type of authoritarianism is not present in India. आगे बढ़ते पेज थर्टीन Economy, कुछ काम का नहीं, सिर्फ बॉल बाय बॉल कमेंट्री ही है। अमेरिका वो मिनिमम कॉर्पोरेट टैक्स की बात कर रहा था और भारत सरकार बोल रही कि हाँ हम भी उसका समर्थन करेंगे। बेसिक मुद्दा था, हमने देख लिया, अभी असल में डील होगी तब आगे और पढ़ने बैठेंगे। फिर आप ये विन 21 सीरीज़ में हमने पिलर वन में पढ़ा था कि जैसे national payment corporation of India है तो उसकी टक्कर में ये रूपे भीम टाइप के दूसरे ऐप टेक्नोलॉजी बनाने के लिए एक और कंपनी होनी चाहिए जिसको कहा जाए न्यू अम्ब्रेला एंटिटी। अब आरबीआई ने उसके लिए कुछ एप्लीकेशन तो मंगवाए थे, लेकिन फिर उसे लग रहा है कि हम किसी को लाइसेंस देंगे और उसको सुपरवाइजन करने में जितना अपना दिमाग और पैसा खर्च होगा, तो सुपरविजन का काम हम एनपीसीआई को दे देंगे। और ये पूरी चीज़ अभी काम की नहीं, क्योंकि ऐसी चटपटी खबर कोई आरबीआई के ऑफिसर ने इंडियन एक्सप्रेस वालों को दी और वो ऐसा स्पेकुलेटिव न्यूज़ दे रहा है, तो असल में जब नोटिफाई हो तब हम तैयार करने बैठेंगे। उसी तरह भारत सरकार के इनकम टैक्स डिपार्टमेंट और केन कंपनी के बीच जो बिलियंस ऑफ डॉलर का केस चल रहा है उसकी ball by ball commentary not important. Infosys share buyback करने वाला है। शेयर बायबैक मतलब क्या, कंपनी खुद से ही शेयर निवेशकों से कुछ शेयर वापस खरीद ले ताकि उसकी भविष्य में उतनी लायबिलिटी कम हो जाए, उतने लोगों को डिविडेंड ना देना पड़े। मान लीजिए कोई ऐसा इंटरनेशनल प्रोजेक्ट हो जहाँ पर कुछ शर्तें हों कि ये वाली कंपनी में प्रमोटर की मिनिमम शेयर होल्डिंग इतनी होनी चाहिए वगैरह, या उनको कोई बड़ा सा बैंक लोन पास करवाना हो जहाँ पर कुछ नियम हो वगैरह, तो अलग-अलग कारणों से कंपनी अपनी बिजनेस स्ट्रेटेजी के हिसाब से शेयर बायबैक करती है। और ऐसा जब शेयर बायबैक होता है तो सरकार उस पर एक टैक्स भी मांगती है जिसको कहा जाता है शेयर बायबैक टैक्स। खैर अभी ये तो समाचार में आया तो इसकी भी एक्सप्लेन सीरीज आएगी तब हम देखेंगे। बाकी सब Economy के अप डाउन की बॉल बाय बॉल कॉमेंट्री काम की नहीं। Page 14 स्पोर्ट्स, पृथ्वी शॉ जो कि अपने कोच रिकी पॉन्टिंग की बात न मानते हुए टाइम पे नेट प्रैक्टिस नहीं कर रहा था, उसने 38 बॉल में 72 रन ठोक दिए। उसकी बड़ी सी एक्सप्लेन सीरीज़ है, कुछ काम की नहीं। और उसको देख के ये भी नहीं समझना कि अच्छा तो कुछ प्रैक्टिस नहीं करे। और ये यूट्यूब पर कुछ क्लिकबेट टाइप के लोग जो पट्टी पढ़ाते हैं कि Science टेक्नोलॉजी का कोई भी एमसीक्यू आए और आपको ना पता हो तो डी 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 ऑप्शन टिक करते रहो और आपका काम हो जाएगा। भाई वो सब कभी चल जाता है कभी नहीं भी चले। अगले साल UPSC एग्जामिनर आपको परेशान करने के लिए कौन सी टेक्निक अपनाए प्रिडिक्ट करना मुश्किल। तो पहले ठीक से पढ़ाई करो, पूरी पढ़ाई हो जाए, यू आर कम्प्लीटली कॉन्फिडेंट, और फिर आपके पास टाइम बचे तो ऐसे सब तिकड़म इधर उधर से मारते रहने चाहिए। फिर एक और समाचार है कि पेटीएम ऐप ने भी कुछ कंपटीशन शुरू किया है, फर्स्ट गेम जैकपॉट स्पिन, जिसमें एक स्टूडेंट को किया सेल्टोस नाम की कार जीत गया वो, और फैंटेसी क्रिकेट स्पोर्ट और वो सब बहुत पॉपुलर हो रहा है। तो हमने कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करके क्या ये सब खेलना चाहिए? भाई एक प्रकार की लॉटरी है, उससे बेहतर कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करो तो ऑफिसर बनोगे तो वैसे भी सरकारी गाड़ी तो मिलने ही वाली है। तो पढ़ाई पे ध्यान दीजिए। और ये था आज सोमवार का न्यूज़पेपर।